दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, यह है Himalaya की renalka syrup, जो कि यूरिन यानी पेशाब से संबंधित समस्याओं और गुर्दों से संबंधित समस्याओं के लिए एक बेनिफिशियल मेडिसिन है। अब इसके आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे, सबसे पहले हम ये जानेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे कि इसे आपको कैसे इस्तेमाल करना है, कौन-कौन इसे ले सकता है, इसका प्राइस क्या है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं या नहीं, और भी बहुत कुछ। तो इसीलिए इस वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। दोस्तों, मैं इस वीडियो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि ये सिरप पेशाब और गुर्दों से संबंधित समस्याओं में काम आती है। बार-बार पेशाब का आना या फिर पेशाब का रुक-रुक कर आना, बूंद-बूंद करके पेशाब का आना, पेशाब कम मात्रा में आना, तो इस टाइप की यूरिन से संबंधित समस्याओं में renalka syrup का एक बहुत अच्छा लाभ जो है वो देखने को मिलता है। इसके अलावा पेशाब करते वक्त बहुत ज़्यादा जलन जैसी समस्या होना, गुर्दों में छोटी मोटी पथरी के कारण संक्रमण पैदा हो जाना, पेशाब के साथ खून का आना, पेशाब में बहुत ज़्यादा गर्मी का बढ़ जाना या पेशाब करते वक्त पेन यानी दर्द होना, गुर्दों यानी किडनी में छोटा मोटा इन्फेक्शन बनना, गुर्दे के अंदर गंदा पानी इकट्ठा होना, तो इस टाइप की कंडीशन में renalka syrup का इस्तेमाल है वो किया जा सकता है। आपको इसका काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसे आपको कैसे इस्तेमाल करना है ये बताने से पहले जल्दी से पहले हम ये जानते हैं कि इसके अंदर ऐसी क्या खास जड़ी बूटियां डाली गई हैं जिस कारण ये इतना ज्यादा फायदेमंद है। तो इसके अंदर बेहद बेहतरीन जड़ी बूटियां जैसे गोकसुरा, वरुणा, मुस्ता, सतावरी, त्रिकटु और सरीवा जैसे बेहद बेहतरीन जड़ी बूटियों से मिलाकर इस renalka syrup को बनाया गया है, जिस कारण आपको इसके इतने बेहतरीन फायदे जो हैं वो देखने को मिलते हैं। तो फिर चलिए अब बात करते हैं कि आपको इसे कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इसे आपको दो टीस्पून हल्के गुनगुने पानी के साथ दिन में दो बार खाना खाने के बाद कुछ इस प्रकार लेना होता है। यानी आप इसे दिन में दो बार खाना खाने के आधे घंटे बाद कुछ इस प्रकार भी ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है, तो इसीलिए इसे लेने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि हो सकता है डॉक्टर आपको ये सिरप आपकी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग दिन में तीन बार या फिर ज़्यादा बार भी लेने की सलाह है वो दे सकता है। तो इसीलिए इसे लेने से पहले इस बारे में डॉक्टर से जरूर सलाह लें।
इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन फिर भी बच्चों को देने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। दोस्तों देखिए, अगर आप इस renalka syrup को ले रहे हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान देना है। आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी, ऑयली, तला भुना खाना, जंक फूड, फास्ट फूड, इस टाइप की चीज़ों का आपको सेवन नहीं करना है। हेल्दी डाइट लीजिए, सुबह एक्सरसाइज जरूर करिए, जिससे आप इस renalka syrup के अत्यधिक फायदे हैं वो ले पाएंगे। दोस्तों अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस पिछहत्तर रुपये है, जो आपको 100 ग्राम के प्लास्टिक की पैकिंग में मिलता है, जैसा कि आप वीडियो की स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और आप चाहें तो इसे बड़े पैक में भी खरीद सकते हैं और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या फिर आयुर्वेदिक स्टोर से उपलब्ध हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.